है आप सभी लोग का और आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही एक गुड न्यूज़ लेके आया हूँ। जी हाँ, सभी लड़कों के लिए, खास तौर से सभी लड़के सोच रहे थे कि कोरोना लॉकडाउन के चलते रैली नहीं होगी, रैली नहीं आएगी, तो उन्हीं से लेके एक नई रैली आई है सभी लड़कों के लिए। चलिए इस रैली के बारे में मैं पूरा बताऊंगा कि इसकी रैली कब है, ऑनलाइन इसका आज से स्टार्ट है, तो स्टेप बाय स्टेप करके मैं इसकी सारी जानकारी देने वाला हूँ। Class tenth pass, eighth pass, twelfth pass ये रैली आई है। trademan, clerk, technician, GD सारी पोस्ट इसमें अवेलेबल है। और चलिए क्वालिफिकेशन बताएंगे ये किस राज्य के लड़कों के लिए है, कहां कहां के लड़के इसे देख सकते हैं और कहां कहां के लड़के इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ए टू जेड हम सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप करके आपको देने जा रहे हैं। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि एंड तक आप जुड़े रहेंगे तो रैली की डेट या आपकी रैली रुकी हुई भर्ती कब होने वाली है या आपका एडमिट कार्ड कब आने वाला है इस रैली को लेके, और रोहतक का एडमिट कार्ड क्यों टल गया है वो भी बताएंगे। मतलब सारा आपका जितना भी सवाल है इसके लास्ट तक आपका सारा जवाब मिल जाएगा, तो अंत तक इसे देखेंगे तो आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप इस रैली के बारे में हम आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताते हैं। सबसे पहले इस रैली की आपको जानकारी दे देते हैं। ठीक है, इसमें जीडी का भी पोस्ट है, वही एज है साढ़े सत्रह से इक्कीस, इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। और लगातार रैलियां इसलिए आ रही हैं कि लड़कों का उम्र ना निकल जाए, इसीलिए हर स्टेट की हर राज्य की उसी टाइम रैली आएगी जो हर साल आती है। तो आप लोग ये टेंशन में बिल्कुल मत लीजिएगा कि कहीं हमारी उम्र निकल जाए और रैली ना आए। ठीक है, तो जीडी की पोस्ट है वही, उसके बाद technician है, ठीक है, वही एज है, वही उम्र है, वहाँ के हाइट देख सकते हैं, इसमें कुछ हाइट की छूट भी रहती है कहीं कहीं पे, और एस कास्ट वगैरह का भी छूट नहीं मिलती है। हाँ, थोड़ा सा कास्ट अगर किसी गोरखा वगैरह इधर उधर के आसाम से निवास करते हैं, नेपाली वगैरह, तो इनमें छूट मिलती है। चलिए आगे बताते हैं। टेंथ पे पास है, ट्वेल्थ पे पास है, nursing assistant की भी आई है। ठीक है, nursing assistant की भी आई है। क्वालिफिकेशन तो आप सभी लोग को मालूम है, हर सब्जेक्ट में तैंतीस नंबर होना अनिवार्य है। अगर एट्थ पास या टेंथ पास भर्ती देखते हो तो, अगर हर सब्जेक्ट में तैंतीस नंबर नहीं है तो आर्मी की भर्ती नहीं देख सकते हो, दोबारा टेंथ पास करो। और हाँ, न क्लर्क वगैरह और असिस्टेंट वगैरह के लिए कंफर्म होता है कि आप लोग को हर विषय में पचास परसेंट या चालीस परसेंट कंपलसरी है। ऑल ओवर पचास परसेंट, ऑल ओवर साठ परसेंट आपका होना अनिवार्य है अगर क्लर्क और technician का भर्ती देखना चाहते हो तो। ठीक है, और सोल्जर में सिर्फ टेंथ पास अनिवार्य होता है, यहाँ पे एट्थ पास अनिवार्य होता है। ये तो मैंने बताया आप लोग को जो वैकेंसी आई है उसके बारे में, और ये कहाँ पे आई है, लैंडसुम में आई है। ठीक है, और सभी लड़के इसका अप्लाई कर सकते हैं, जितने भी लड़कों की हाइट है, एट्थ पास या टेंथ पास है वो अप्लाई कर सकते हैं। और इसे अप्लाई करने के लिए आपको सीधा join Indian army dot N I C dot in के ऑफिशियल साइट पे जाना है, और मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ के कितने डिस्ट्रिक्ट और कितने तहसील के लड़के इसे अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो बने रहिए अंत तक आप। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं यहाँ पे आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ, join Indian army dot N I C dot in, और यहीं पे हाल ही में लेटेस्ट रैली जे सी ओ आर में जहाँ पे GD clerk trademan की आती है, वहीं पे आप लोग पढ़ सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं हाल ही में अपडेट हुई है। कुछ दिन पहले केरला, केरला की आई थी, उसके बाद हरियाणा अंबाला की चल रही है, उसके बाद राजस्थान की चल रही थी, उसके बाद और सारी बहुत आई थी। ठीक है, और उसके बाद ये नई निकल के आज की डेट में आई है, यहाँ पे देख सकते हैं ए आर ओ लैंड डाउन, ठीक है, आर्मी रिक्वायरमेंट रैली कोट द्वार, कोटद्वार, ठीक है। और चलिए इसका जितना भी डिस्ट्रिक्ट तहसील है उसके मैं PDF के माध्यम से आपको बताना स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, कहाँ कहाँ के लड़के इस रैली को देखेंगे। और अंत तक रुके रहेंगे तो आपके सारे सवालों का जो अब तक जवाब नहीं मिला है उसका भी जवाब मिल जाएगा, ठीक है। तो ये लैंडसुम जो है उत्तराखंड में, उत्तराखंड में, उत्तराखंड में, उत्तराखंड के किन किन जिलों के लड़के इसे देखेंगे ये देख लीजिए, ठीक है। कैंडिडेट कहाँ के एलिजिबल हैं, डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट का नाम लिस्ट देखिए, उत्तरकाशी हो गया, चमोली हो गया, ठीक है, तेरही हो गया, ग्वालियर हो गया, पूर्वी गरवा हो गया, फिर यहाँ पे रघुवार पूरा हो गया, हरिद्वार, मतलब राइटिंग आप देख लीजिएगा, स्पेलिंग थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, हरिद्वार हो गया, देहरादून हो गया, उत्तराखंड की स्टेट का मतलब ये जितने भी डिस्ट्रिक्ट आते हैं वो हैं, ठीक है। और इसका ऑनलाइन स्टार्ट आज से है, पाँच नवंबर से इसका ऑनलाइन स्टार्ट है, मतलब उस दिन नोटिफिकेशन आई थी, आज छः नवंबर हो चुका है, ठीक है, तो पाँच से है, ठीक है। और कब तक ऑनलाइन चलेगा वो देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है बीस दिसंबर, ठीक है, तो फ्रॉम रैली बीस दिसंबर से दो जनवरी के बीच में रैली कराई जाएगी और ये कोटद्वार कैंप को यह स्टेडियम उसमें कराई जाएगी, ठीक है। रजिस्ट्रेशन चलेगा पाँच नवंबर से चार दिसंबर तक, पाँच नवंबर से चार दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन चलेगा, ठीक है। उसके बाद आपका ईमेल पे मैसेज आएगा पाँच से छः दिसंबर के बीच में आपका ईमेल पे एडमिट कार्ड का मैसेज आ गया। ये तो इस रैली की बात हो गई। अब रही बात पुराने लड़कों की रैली की, तो उन लोगों के भी ईमेल पे मैसेज आ जाएगा जो रैलियां रुकी हैं, और हाल ही में जो नई रैलियां आ रही हैं उनकी भी डेट टल जा रही है। अभी रोहतक यारों की आई थी उसकी भी डेट टल गई है, हो सके तो इसकी भी डेट टल जाए, कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन इसका बताया जा रहा है कि अगर दिसंबर में इसकी रैली होगी तो बाकी सारी रैलियों की भी संभावना जताई जा रही है कि दिसंबर चाहे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक सारी भर्तियां क्लियर हो जाएंगी। तो आप लोग को निराश नहीं होना है, लगातार मेहनत करते रहना है, प्रयास करते रहना है। और रैलियों का क्या, ये तो आना जाना लगा रहता है। रही बात उम्र की, तो आप लोग का रजिस्ट्रेशन होगा, ये कंफर्म है हंड्रेड परसेंट। अगर यहाँ तक वीडियो देखना देखे हो और चाहते हो कि हर रैली से हर अब जानकारी से अपडेट रहो, तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, फटाक से उसको दबा दो, बगल में बेल आइकन प्रेस कर दो, ताकि हर एक रैली, हर एक एडमिट कार्ड, हर एक न्यूज़ आपको आपके मोबाइल पे मिलती रहे जब भी आप इंटरनेट ऑन करो। तो मेरा नाम था राकेश यादव, आप मेरे यहाँ तक बने थे। जय हिंद, जय भारत। अगली बार फिर से अच्छी जानकारी लेके आऊँगा आप सभी लोगों के लिए।